Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे CTET दिसंबर 2022 की। आपके काफ़ी अलग अलग सवाल आ रहे हैं, सबका जवाब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों, सीबीएसई ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि अगला एग्ज़ाम CTET का दिसंबर में होने जा रहा है और ये एग्ज़ाम भी ऑनलाइन ही होगा। CTET का ये सोलहवां संस्करण होगा, सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। ऑनलाइन आवेदन शुरू होंगे इकतीस अक्टूबर से, जो चलेगा चौबीस नवंबर तक, और फ़ी पेमेंट आप 25 नवंबर तक कर सकते हैं। फॉर्म भरने की फ़ी आपको पता ही होगी, एक बार देख लीजिए। जनरल ओबीसी कोई भी एक पेपर, चाहे वो पेपर वन हो या पेपर टू हो, फीस है एक हज़ार रुपये, दोनों पेपर के लिए बारह सौ रुपये। एस सी एस टी और डिफरेंशियली एबल्ड कोई भी एक पेपर की फ़ी पाँच सौ रुपये है और दोनों के लिए छः सौ रुपये है। यहाँ पर एक चीज़ बताया गया है कि first come first served basis पर आपको सेंटर अलॉट किया जाएगा। इसका क्या मतलब है, काफ़ी लोग ये पूछ रहे थे। तो दोस्तों, आप जितना जल्दी अपना फॉर्म भर के सबमिट कर देंगे उतना ज़्यादा चांसेस होगा कि आपको एग्ज़ाम सेंटर मिल जाए जो आपने पहले पे रखा था। तो अब इसमें बदलाव किया है सीबीएसई ने, आपको जल्दी से जल्दी अपने फॉर्म को सबमिट कर देना है यदि आप चाहते हैं आपका सेंटर नज़दीक मिल जाए या फिर जो आपने ऑप्शन दिए हैं उनमें से फर्स्ट या सेकंड वाला मिल जाए। तो अब एग्ज़ाम ऑनलाइन हो रहा है, काफ़ी दूर दूर सेंटर चले जा रहे हैं चूँकि बहुत ज़्यादा ऑनलाइन सेंटर अवेलेबल नहीं होते हैं। तो इसका आपको ध्यान रखना है, जैसे ही फॉर्म भरने शुरू हो आप जल्दी से फॉर्म भर लीजिएगा। यहाँ पर बताया भी गया है, जैसे मान लीजिए कोई शहर है जहाँ पर सौ टोटल सीट हैं, तो जो शुरुआत के सौ बच्चे होंगे जो उस शहर को एज अपना सेंटर चूज करेंगे उनको मिल जाएगा, बाद वालों को फिर उनका सेकंड ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन या फिर उसके अलावा भी सेंटर अलॉट किया जा सकता है। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है। बाकी मैं आपको और भी चीज़ें बता देता हूँ जो इसमें नहीं दिया गया है, जो आएगा डिटेल्ड नोटिफिकेशन में, जो इकतीस अक्टूबर को ही जारी होगा और उसके बाद तुरंत आवेदन शुरू हो जाएंगे। फॉर्म वगैरह कैसे भरना है, फ़ोटो साइन कैसे बनाना है, अपलोड करना है, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी इकतीस अक्टूबर को जब फॉर्म भरा जाएगा। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए यदि आप CTET का फॉर्म भरने वाले हैं। और एलिजिबिलिटी को लेकर मैं आपको दोस्तों बिल्कुल क्लियरली बता दूं कि बीएड, डीएलएड, बीएलएड जितने भी छात्र हैं सब लोग पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए एलिजिबल रहेंगे। बीएड वाले छात्र पेपर वन के लिए एलिजिबल रहेंगे, तो आप परेशान ना हों। हालांकि मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, लेकिन कहीं से भी ये नहीं है कि बीएड को प्राइमरी से बाहर कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट से जो फैसला आएगा वो अंतिम और सर्वमान्य फैसला होगा और वो पूरे देश में लागू होगा। हालांकि राजस्थान में बीएड पीआरटी से बाहर है, लेकिन वो मैटर अभी फ़िलहाल राजस्थान का ही है। राजस्थान के बीएड वाले छात्र सुप्रीम कोर्ट में अपना केस लड़ रहे हैं। इंतज़ार है सुप्रीम कोर्ट के फैसले का, लेकिन फ़िलहाल CTET दिसंबर 2022 में बीएड वाले छात्र पेपर वन के लिए आवेदन करेंगे, परीक्षा भी देंगे। बाकी जो निर्णय आएगा उसके आधार पर फैसला होगा बीएड के भविष्य का।
कि वो प्राथमिक में रहेंगे या नहीं रहेंगे। यदि सुप्रीम कोर्ट मान लेता है बीएड को प्राथमिक में तो फिर आपका सर्टिफिकेट वैलिड रहेगा, और यदि बीएड प्राथमिक से बाहर हो जाता है, यदि हो जाता है, यदि सुप्रीम कोर्ट कर देता है, तो फिर आपका सर्टिफिकेट बेकार हो जाएगा, चाहे वो इस बार का हो या फिर किसी के पास कितना भी पुराना सर्टिफिकेट क्यों ना हो, क्योंकि CTET तो अब लाइफ टाइम मान्य हो गया है, आपके पुराने सर्टिफिकेट भी बेकार हो जाएंगे, लेवल वन वाले या कहें पेपर वन वाले। पेपर टू में बीएड एलिजिबल है ही, तो उसमें आपको समस्या नहीं है। तो बिल्कुल चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। और इस बार योग्यता में एक और बदलाव देखने को मिलेगा कि कोई भी छात्र यदि फर्स्ट सेमेस्टर या फर्स्ट ईयर में भी है तो वो CTET का एग्ज़ाम दे सकता है। इसके पहले फाइनल ईयर अपीयरिंग वालों को ही सीबीएसई CTET में एलिजिबल मानता था, लेकिन अभी कुछ दिन पहले ही एनसीटीई ने नोटिस जारी करके बताया था कि यदि आपने बस एडमिशन ले लिया है डीएलएड के फर्स्ट सेमेस्टर में या बीएड के फर्स्ट ईयर में तो भी आप CTET का एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो इस बार भीड़ भी काफ़ी होगी क्योंकि सभी छात्र एलिजिबल हो गए हैं। बिहार में शिक्षक भर्ती होगी CTET के नंबरों के ही आधार पर, तो बिहार के सभी छात्र फॉर्म भरेंगे, जो पहले से CTET पास हैं वो भी भरेंगे अपने नंबर को बढ़ाने के लिए, क्योंकि वहाँ पर बिहार टेट तो हो नहीं रहा है। और भी जो छात्र हैं अलग अलग राज्यों के जहाँ पर CTET मान्य होता है या फिर D triple S B, N V S, K V S, A W S में जहाँ CTET ही मांगा जाता है, तो ऐसे सभी छात्र फॉर्म भरेंगे। तो इस बार काफ़ी भीड़ होगी CTET में भी। हालांकि पासिंग नंबर CTET में पहले से फिक्स होता है, चाहे 10 लाख फॉर्म भरा जाए या 50 लाख। यदि आप 150 में 90 नंबर लाते हैं तो आप पास हैं, यदि आप अनरिजर्व कैंडिडेट हैं। और यदि आप रिजर्व कैंडिडेट हैं, S C, S T, O B C या डिफरेंशियली एबल्ड पर्सन, तो पासिंग नंबर हो जाता है 82, चाहे वो पेपर वन हो या पेपर टू हो। पेपर वन होता है पीआरटी का शिक्षक बनने के लिए, यानी वन टू फाइव के लिए, और पेपर टू होता है अपर प्राइमरी यानी सिक्स टू एट का शिक्षक बनने के लिए। तो पहले CTET की परीक्षा पास करनी होगी, उसके बाद फिर शिक्षक भर्तियां आती हैं। बिहार में तो हालांकि डायरेक्ट CTET के नंबर के आधार पर ही भर्ती होगी। उत्तर प्रदेश में यूपी टेट के साथ CTET भी मान्य है, तो यहाँ पर CTET या पास कर लेते हैं तो जब भी सुपर टेट होगा, अब जब भी होगा, क्योंकि अभी कुछ क्लियर नहीं है, तो आप वहाँ पर एलिजिबल हो जाएंगे। और कुछ ऐसे भी राज्य हैं जहाँ पर CTET को वैलिड नहीं किया जाता है, जैसे कि राजस्थान, वहाँ पर रीट कंपलसरी है। हरियाणा में अभी आपने हाल ही में देखा, वहाँ पर एच टेट को कंपलसरी किया गया, यानी कि यदि आप राजस्थान में शिक्षक बनना चाहते हैं तो CTET आप पास हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं है, आपको वहाँ की रीट की परीक्षा देनी ही होगी। बाकी आपके कोई सवाल हो, कोई डाउट हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। डिटेल नोटिफिकेशन और फॉर्म जैसे ही भरने शुरू होंगे तो आपको उसके बारे में बताया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.